ब्रिटिश भारत में नागरिक सेवाओं का जनक किसे कहा जाता है? ब्रिटिश भारत में नागरिक सेवाओं का जो जनक है ये लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें साइट्रिक अम्ल की मात्रा सबसे अधिक होती है? साइट्रिक अम्ल की जो मात्रा है वो सबसे अधिक दोस्तों नींबू में होती है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर कार्य करने वाले गुरुत्वाकर्षण के बल को किसके रूप में भी जाना जाता है? किसी वस्तु पर कार्य करने वाले गुरुत्वाकर्षण के बल को जो है ना दोस्तों वजन, वेट के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी दो ग्रहों के बीच स्थित है। देखिए जो हमारी पृथ्वी है ना, ये दोस्तों दो ग्रहों शुक्र और मंगल के बीच में स्थित है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस अंग का नाम बताइए जो प्यूपिल के आकार को नियंत्रित करता है। देखिए प्यूपिल के आकार को जो है ना आइरिस जो अंग होता है वो नियंत्रित करता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोन किस देश की राजधानी है? Bonn is the capital of which country? Bonn की बात करें तो ये जर्मनी देश की राजधानी है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा धीराज की भव्य उपाधि धारण करने वाला गुप्त वंश का प्रथम शासक कौन था? महाराजा धीराज की भव्य उपाधि धारण करने वाला गुप्त वंश का प्रथम शासक चंद्रगुप्त था। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबाधा की इकाई क्या होती है? प्रतिबाधा की इकाई होती है ohm. Option one right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रम दिवस किस दिन को मनाया जाता है? Labour day is celebrated on first May. एक मई को श्रम दिवस मनाते हैं। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओला के संस्थापक कौन है? Who is the founder of Ola? Ola के संस्थापक हैं भाविश अग्रवाल। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? Who is the father of geometry? ज्यामिति का जनक यूक्लिड को कहा जाता है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उकाई बांध कहाँ पर स्थित है? Ukai dam is located in Gujarat. Ukai बांध गुजरात में स्थित है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थल पर खगोलीय वेधशाला पाई गई है? देखिए खगोलीय वेधशाला जो है ना ये दोस्तों धोलावीरा स्थल पर पाई गई है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था जिसने भूमि की माप का आदेश दिया था? दिल्ली का पहला सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी था जिसने भूमि की माप का आदेश दिया था। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला राजस्थान का स्वर्ण शहर है? The golden city of Rajasthan is Jaisalmer district. Option one इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस 2021 का विषय क्या था? The theme of earth day 2021 was, ये था दोस्तों रिस्टोर our अर्थ, ये थीम था 2021 पृथ्वी दिवस का। ऑप्शन वन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? What is the study of fruits called? इसे हम पोमोलॉजी यानी कि फल कृषि विज्ञान कहते हैं। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जूट किस प्रकार की मिट्टी पर अच्छी तरह उगता है? जूट जो है ना, ये दोस्तों जलोढ़ मिट्टी पर जो है वो अच्छी तरह से उगता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की वायु में पूरी क्षमता से नमी होती है? देखिए जो संतृप्त वायु होती है, संतृप्त प्रकार की वायु में पूरी क्षमता से नमी होती है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिक व्यायाम करने के दौरान किसके जमा होने के कारण पैरों में ऐंठन या दर्द होता है? तो ये होता है लैक्टिक अम्ल के जमा होने के कारण। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्पसूत्र जैन धर्म से संबंधित एक ग्रंथ है, इसे किसने लिखा है? कल्पसूत्र जैन धर्म से संबंधित एक ग्रंथ है, इसे भद्रबाहु ने लिखा है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन काल में किस शहर का नाम अवंतिका था? प्राचीन काल में उज्जैन शहर का नाम अवंतिका था। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस गवर्नर जनरल ने भारत में अंग्रेजी की शुरुआत की थी? भारत का जो गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिक है ना, बेंटिक ने भारत में अंग्रेजी की शुरुआत की थी। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्ष ने किस सभा में अपना सारा जो सामान है वो दान में दे दिया था? तो ये दिया था प्रयाग की सभा में। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आलू का वैज्ञानिक नाम है? देखिए, which of the following is the scientific name of potato? आलू का वैज्ञानिक नाम है सोलानम ट्यूबरोसम। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गति का दूसरा समीकरण किसके और समय के बीच संबंध प्रदान करता है? गति का जो दूसरा समीकरण है वो दोस्तों स्थान और समय के बीच संबंध को प्रदान करता है। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अवतल दर्पण द्वारा बनाई गई छवि कैसी होती है? देखिए, अवतल दर्पण द्वारा बनाई गई छवि वास्तविक या आभासी हो सकती है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी को भारत में लाल नदी के नाम से भी जाना जाता है? Which of the river is sorry which of the following river is also known as red river in India? तो ये दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है भारत में लाल लाल नदी के नाम से। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? देखिए डब्ल्यू एच ओ का जो हेडक्वार्टर है ना वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से, गुप्त ऊष्मा की एसआई इकाई क्या है? गुप्त ऊष्मा की एसआई इकाई है प्रति किलोग्राम जूल। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक भारतीय नागरिक अपनी नागरिकता को कैसे खो सकता है? देखिए, एक भारतीय नागरिक जो है ना वो त्याग के द्वारा, समाप्ति से और वंचन से जो है अपनी नागरिकता को खो सकता है। ऑप्शन फोर उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सौर मंडल में लाल ग्रह है? सौर मंडल में जो है ना वो लाल ग्रह जो है ना वो मंगल ग्रह है। ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे ग्रह पृथ्वी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? हमारे ग्रह पृथ्वी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अनुच्छेद संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता को परिभाषित करता है? देखिए आर्टिकल फाइव अनुच्छेद पाँच जो है ना वो संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता को परिभाषित करता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक को परिभाषित करता है? तो ये करता है अनुच्छेद 110। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थित है? काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र की बात करें तो ये आपका गुजरात राज्य में स्थित है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने बंगाल की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? देखिए बंगाल की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना विलियम जोन्स ने की थी। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आवर्त सारणी में जो सेकंड जो ग्रुप है ना उसमें तत्वों को क्या कहा जाता है? आवर्त सारणी में द्वितीय समूह के तत्वों को क्षारीय पार्थिव धातु कहा जाता है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से चीन की आधिकारिक मुद्रा कौन सी है? तो ये दोस्तों रेनमिनबी, जो रेनमिनबी जो है ना, ये चीन की आधिकारिक करेंसी है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्वालामुखी विस्फोट से किस पर्वत का निर्माण हुआ है? ज्वालामुखी के विस्फोट से संचयन पर्वत का निर्माण हुआ है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी अनुदैर्ध्य तरंग है? देखिए जो साउंड वेव है ना, ध्वनि तरंग, वो एक अनुदैर्ध्य तरंग होती है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों में बोमन संपुट निम्नलिखित में से किस कोशिका का हिस्सा होती है? तो ये होती है दोस्तों नेफ्रॉन, वृक्काणु का हिस्सा। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक क्षार है? देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड एक क्षार है। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। वहीं बात करें H two S O four, H N N H sorry H N O three, H C L, ये क्या है? तीनों अम्ल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवेग की एसआई इकाई क्या होती है? संवेग की एसआई इकाई होती है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेड़ा सत्याग्रह गांधी द्वारा किसके समर्थन में शुरू किया गया था? खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा कृषक के समर्थन में शुरू किया गया था। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियोस्तात किसका दूसरा नाम है? रियोस्तात जो है ना, ये चर प्रतिरोध का दूसरा नाम है, वेरिएबल रेजिस्टेंस का। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलेरू झील जो भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक है, ये किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, थीपुसम त्योहार निम्नलिखित में से किस समुदाय द्वारा मनाया जाता है? थीपुसम त्योहार को तमिल समुदायों के द्वारा मनाया जाता है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबक के केंद्र में आकर्षण का बल क्या होता है? चुंबक के केंद्र में आकर्षण का जो बल है वो दोस्तों शून्य होता है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस प्रत्येक वर्ष किस तारीख पर मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस प्रत्येक वर्ष 21 फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? भारत में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने का कार्य राजनीति का एक निर्देशक सिद्धांत के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन चांदी जो जर्मन सिल्वर होता है वो तांबा, जस्ता और किसका मिश्र धातु होता है? जर्मन चांदी तांबा, जस्ता और निकेल का मिश्र धातु होता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका को कहा जाता है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस शासक का उल्लेख सैंड्रोकोटस के रूप में किया गया था? देखिए सैंड्रोकोटस के रूप में जो है ना चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य शासक का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव हृदय एक द्विक झिल्ली थैली से आच्छादित होता है जिसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है पेरिकार्डियम। ऑप्शन यहाँ पे फोर जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त रस का उत्पादन कहाँ से होता है? पित्त रस का उत्पादन होता है यकृत से। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक नृत्य जाट जटीन किस राज्य से संबंधित है? लोक नृत्य जाट जटीन बिहार राज्य से संबंधित है। ऑप्शन टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दर्रे का नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाम पर रखा गया था? देखिए ये रखा गया था बनिहाल दर्रे का नाम। ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिज्र खान किस वंश से संबंधित है? खिज्र खान ये सैयद वंश से संबंधित है। ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का अनुच्छेद 22 सुनिश्चित करता है। संविधान का आर्टिकल 22 जो है ना ये गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में रहने के दौरान दुर्व्यवहार न करने का अधिकार को सुनिश्चित करता है। ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, और ये है आज का होमवर्क क्वेश्चन। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची अनुसूचित भाषाओं के बारे में है? ऑप्शन आपके सामने है, जो भी राइट आंसर है वो कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।